अब देखो यार अगर तुम लोगों ने अभी तक AEW का All-In Pay-Per-View नहीं देखा है तो गाईज मैं तुम लोगों को बता दू आज वेंबले स्टेडियम में AEW के All-In Pay-Per-View के उपर हमें और गुली रसलिंग इंडस्ट्री का One of the Best Coffin Match देखने को मिला जहां पर वेंबले स्टेडियम में AEW के All-In Pay-Per-View के उपर आज यहां पर इस्टिंग और डार्बी एलन क्रिशिन केज और स्वार विश्टिकलिन को कॉफिन मैच के अंदर फेस करते गएं और गैज क्योंकि यह match coffin मैच होता है तो गैज इसे लिए आज इस match के अंदर time to time काफी सरे wrestler coffin पर attack करते गएं बड़ गैज यहाँ पर आज इस पूरे मैश के अंदर मुझे यहाँ पर जिस रेसलर की पॉफॉरमेंस सबसे ज़रा बढ़िया लगी वो और कोई नहीं बलकि दिया इकॉन इस्टिंग है क्योंकि गैज इस्टिंग के 63 साल के होने के बाद दी जिस तरीके से इस मैश के अंद आज ओल इन पेपर वीव पर इस्टिंग परफॉरम कर रहे थे वो वाकई काबिले तारीफ है क्योंकि गैज इस मैश के अंदर एक टाइम पर इस्टिंग स्वर्ब इस्टिंगरेंट के उपर रिंग सैड एरिया पर टेबल पर जम करते गएं जिसके बाद की टेबल नहीं तो गाईज यहीं विश्टिंग यहाँ पर दोबारा से रिंग में जाके रिंग के अंदर से स्वर्ब इस्टिंगरेंट के उपर जबरदस बॉड़ी इस्प्लेस यूज करते गएं और गाईज यहाँ यहाँ पर दो दो बार बॉड़ी इस्प्लेस हिट करने के बाद कॉफिन के अंदर डालते हुए दिखाई देते गए और गाईज लगता है कि ये मैच बिल्कुल ओबर हो चुका है तब ही यहाँ पर इस्टिंग उनके बेसबॉल बैट के जरिये कॉफिन को खोल देते गए और गाईज इसके बाद इस्टिंग स्वर्बिश्टिंगन के ऊप पर बैग डू बैग कॉफिन के ऊपर एक और इसकॉर्पियन देथ ट्रॉप लगाते गए जिसके बाद कि वेंबले स्टिंग के अंदर स्वर्बिश्टिंगन को फाइनली डार्बी एलन और इस्टिंग कॉफिन के अंदर बंद कर देते गए और गाईज ओल इन पेपर वि के ऊपर इस्टिंग और डॉर्बी को सॉलिड विक्टरी मिलती गए